हेई विल्कम बैक टो मैं चैनल आंचल आट कलेक्शन तो चलो आज वन स्टोक पेंटिंग करते हैं तो मैं यहाँ पे थिन ब्रश से वन स्टोक पेंटिंग करूंगी जो कि एक बहुती सुन्दर फ्लावर बुक के टाइपस बनेगा हाँ तो स्टार्ट करते हैं बनाना और वी पेली कलर में डिप होना चाहिए और जो स्टोक से उसको हम लोग बाहर से अंदर की तरफ लेकर आएंगे था कि जो हमारे पेटल से बहुत ही ज्यादा ब्यूटिफुल और रियल लगे सो मैं यहाँ पे रेट कल के फ्लास बनाओंगी जो कि मैं तीन से चार फ्लास बनाओंगी आप चाहें तो उसे जादा भी बना सकते हैं क्योंकि मैं यहाँ पे दो तरह के फ्लास बनाओंगी अगर आपको और भी वन स्ट्रोक पेंटिंग सेखनी है जैसे कि वन स्ट्रोक रोस कैसे बनाते हैं और भी फ्लास तो वो अल्रेडी मैंने अपने चानल पर अप्लोड करके रखा है आप से चेक आउट कर सकते हैं अधर्वाइस मैं प्लेलिस्ट को मेंशेट कर दूँगी आप प्लेलिस्ट पर जाके चेक आउट कर लेना आप लोग सोच रहे होंगे कि मैंने यहां पर अक्रिलिक कलर्स का यूज किया है बट एक्चली मैं यहां पर रंगीला वाले जो पेंट कलर आते 20 रुपीज वाला उससे बना रही हो यू कैन बिलीव दिस की इतना सुंदर सा पे इसमें डीटेलिंग्स एड करते हैं तो मैं यहां पर ब्लाक कलर से डीटेलिंग्स एड कर रही हूं उसके बाद मैं यहां पर यलो कलर से इसका मिडल पॉश्चन पे थोड़ा सा डीटेल एड करूंगी ताकि हमारे जो फ्लास है वो रियल लगे बिलकुल As you can see कि हमारे फ्लास कितने ज़्यादा सुन्दर लग रहे हैं और रियल लग रहे हैं अब सेम प्रोसेस से हम यहाँ पर पिंक फ्लावर्स बनाना स्टार्ट करते हैं आप चाहें तो कोई दुसरा कलर भी यूज कर सकते हैं तो बट मैं यहाँ पर पिंक कलर का यूज कर रही हूं सो हमें सेम प्रोसेस से फ्लास बना रहे हम लोग इसको भी बाहर से अंदर की तरफ अपने स्ट्रोक्स को बनाएंगे और हम लोग पिंक फ्लास को भी 6-7 बना लेंगे सेम प्रोसेस से सो जब तक हमारे फ्लास बन रहे हैं तब तक अगर आप मेरे चानल पर नए हो तो मेरे चानल को सब्सक्राइब कर दो था कि आपको और भी नए-ने चीज़े सीखने को मिले और या डोंट फोगेट टू कॉमेंट शेर और लाइक आइस झाल चलो अब हम अपने पिंक फ्लास को कंप्लीट कर लेते हैं डीटेलिंग्स एड़ करके तो मैं डीटेलिंग्स के लिए आपे ब्राउन कलर का यूज़ कर रही हूँ जिससे मैं फ्लावास के मिदिल पोश्चन को कंप्लीट करूँगी brown color के बाद मैं यहाँ पर yellow color से भी detailing add करूंगी चलो हमारे सारे floss बनके अब ready है अब चलो अब हमने floss बनाए और हम leaves बनाए ऐसा हो कैसे सकता है so leaves बनाने के लिए मैं यहाँ पर same thin brush का ही use कर रही हूँ जिससे मैं real leaves बनाने की कोशिश करूंगी सोच जहाँ जहाँ पर space है हम उसको leaves से cover करना start करेंगे सो हमारे leaves यह अब तयार हो गए हैं तो as you can see कि हमारा जो flower bouquet वो कितना जादा सुन्दर बना है I hope you like it and you will try it once so do subscribe, like, comment and share guys love you all, thanks for watching